कि हलो गई वेलकम तू सायोशे स्थालोशन तो गैप इस वीडियो में जो हमारा लास टाइप फ़ेरियेबल जो है अब देखिए यहां पर इसका यूज क्या होता है जब आपको लौकल वेरियाबल हां क्यों डिकले करता है तो अब सब्सक्राइब करते हैं जब हम कोई एक टेम्परौरी रिक्वायर्मेंट हो अगर हम कोई एक वारी रिक्वायर्मेंट होता है तब ही जो है उस case में जो हम local variable का use करते हैं temporary requirement basically बोल सकते हैं अब temporary requirement क्या होता है suppose आपको कोई program है उस program के अंदर आपको कोई एक variable चाहिए जो कि एक value store कर रहा है कुछ जब तक कि वो program चल रहा है उसी particular period तक के लिए अगर आपको कोई value store कराना है किसी variable के अंदर तो उस case में जो है आप local variable का help ले सकते हैं तो ठीक है यहाँ पर आप जहाँ local variable आप कहाँ कहाँ declare कर सकते हैं यहाँ पर मैं बोलूगा यहाँ इसलिए मैं इसको बोलते है method level variable तो यहाँ जो है आप method के अंदर जहाँ directly आप जहाँ declare कर सकते हैं directly declare कर सकते हैं अब देखें यहाँ पर इसका scope क्या होता है इस local variable का scope क्या होता है जब तक जब आपका method execution start होता है यहाँ पर एक second देखें आपका method कोई method ले लिए आपने diff यहाँ पर M1 ठीक है यहाँ पर आपने क्या करा एक variable declare कर लिए a is equal to 10 ठीक है यह क्या होगे आपका local variable क्योंकि यह method के अंदर declared है अब यह variable का scope क्या होता है इसका यह देखें यह variable होता है जब यह method करना start करता है यह method जब run करता है तब यह variable आपको बता दूगा तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा वैसे आप सब को पता हुआ विल क्या होता है तो यहां पर चलिए नेक्स्ट किया पर मैं एक्जांपल से यह आपको दिखा जाता हूं अगर आपने मेठड के अंदर कोई डिखले करा है अगर आपने क्या कर सकते हैं आप यहां पर लिख देखाओ इसका एक्जांपल भी करा दूगा तो यहां पर आपको और अच्छे से डियर हो जाएगा किihu Nous दोटाओ और इसके अंदर एक वेयरिबल करता हूं ऑर यहां पर इसी के अंदर मैं मैं A की value print कर लेता हूं एक देखें के दूसरा method लेता हूं डिफ M2 और इसके अंदर एक variable बनाता हूं 20 जिसकी value मैं रख लेता हूं 2000 ठीक है गैस और इसी के अंदर जो हमाँ ty value भी print कर लेता हूं कर लिए यहां पर यहां पर कर रहा है और यहां पर देख सकते हैं यहां पर प्रेंट हो गई है यहां पर अगर मैं पर देखे क्या होता है वापस से रहा है यहां पर देखे हमारा यहां पर देखे क्या आ रहा है पहले तो 1000 और 2000 आउटपुट हमारा आ जा रहा है 1000 तो आउटपुट कहां से आ रहा है यहां पर इसलिए आ रहा है क्योंकि यहां पर टी डॉट एम मैं कॉल कर रहा हूं तो सबसे पहले एम मेथड रां कर रहा है रं कर रहा है तो 1000 प्रिंट हो जा जा रहा है फिर क्या कर रहा हूं मैं तो यह पहले लिख लूँ अब वापस रन करता हूं तो देखिए यहां पर क्या होगा इसी केस में एरर आ जाएगा आपका बी नहीं एक्जिक्यूट हो जाएगा यहां पर आप आप आउप पूट काया है सिर्फ 1,000 इस पर 2,000 आउपट क्यों नहीं है क्योंकि इस पर मैंने वी को जो है एरर वाले इस्टेट्मेंट के बाद रखा है तो जहां एरर डिटेक्ट हो जाता है आपका प्रोग्राम से कंट्रोल वहीं से बाहर आ जाता है तो यह था आपको लोकल वेरियेबल काफी इजी यहां तक हमने तीन वेरियेबल कभर लिया है कि कौर से टाइप के मेथोड में आपके पास in the method, static method, class method यह तारे method के बारे में जो है मैं cover करना हुआ और निक्स वीडियो से जो हम inheritance वगरा के बारे में जो है जानेंगे तो गाइस तब तक के लिए गाइस इस चैनल को subscribe कर लिजिए और इस वीडियो को like कर दिजिए और अपने friends के साथ share कर लिजिए गाइस thank you